ये है अर्जे कार्तिक की वन मिनिट स्टोरी एक गरीब परिवार की कहानी जहाएं एक बच्चे को बादाम बहुत पसंद है उसके पिताजी ने एक दिन दो कटोरी हलवा बनाया एक में दो बादाम उपर सजा के लगा दिया लड़के से कहा चुन लो क्या चुनना चाहते हो लड़के को बादाम पसंद है उसने वो दो बादाम वाली कटोरी उठा लिए आश्चरी उसे तब हुआ जब उसके पिता की कटोरी में जिसमें उपर बादाम नहीं दिख रहे थे बच्चे ने अपकी बार वो कटोरी उठा ली जिसमें बादाम उपर नहीं थे उसे लगा अंदर मिलेंगे अपकी बार अंदर कोई बादाम नेकला उसके पिता जी ने उसे सिखाया कि बेटा जीवन हर दिन नहीं चाल चलता है पुराने एक्सपीरियंस को ही पकड़के बैठे रहोगे हारते चले जाओगे तीसरे दिन फिर से पापा ने वही किया बच्चे ने कहा पापा आप बढ़े है आज आप अपने लिए पहले उठाईए मैं बात में जो बच्चे ही उठा लोगा पिता जीने वो कटोरी उठाई जिसमें उपर दो बादाम लगे थे लड़के को वो मिली जिसमें कोई बादाम नहीं था लड़के ने खाना शुरू किया तो अंदर आठ बादाम निकले उसके पापा ने कहा जब बच्चे जब दूसरों का सोचना शुरू करोगे